प्रिये देश्वासियों, हमारे यहां के बच्चे, हमारे विद्यार्थी, अपनी पूरी क्षमता दिखा पाएं, अपना सामर्थे दिखा पाएं, इसमें बहुत बड़ी भूमी का नुट्रेशन की भी होती है, पोशन की भी होती है। पूरे देश में सितंबर महने को पोशन माह, नुट्रेशन मंत के रूप में मनाये जाएगा। नेशन और नुट्रेशन का बहुत गहरा सबंध होता है। हमारी यह एक कहावत है यता अन्नम तथा मन्नम यानि जैसा अन्न होता है, वैसा ही हमारा मानसिक और बवधिक विकास भी होता है। एक्सपर्स कहते हैं कि शीशू को घर्व में और बच्वन में जितना अच्छा पोशन मिलता है उतना अच्छा उसका मानसिक विकास होता है और वो स्फस्त रहता है। बच्चों के पोशन के लिए भी उतना ही जरूरी है कि मा को भी पूरा पोशन मिले। और पोशन या नूट्रिशन का मतलब कि अवरत इतना ही नहीं होता कि आप क्या खा रहे हैं, कितना खा रहे हैं, कितनी बार खा रहे हैं। इसका मतलब है आपके शरीर को कितने जरूरी पोशक तत्व, नूट्रिएंस मिल रहे हैं। आपको आयन, कैल्सम मिल रहे हैं या नहीं, सोडियम मिल रहा है या नहीं, विटामिन्स मिल रहे हैं या नहीं। ये सब नूट्रिशन के बहुत important aspects हैं। नूट्रिशन के इस आंदुलन में, people participation भी बहुत जरूरी हैं, जन भागीदारी ही इसको सफल करती हैं। पिछले कुछ वर्षों में, इस दिशा में, देश में काफी प्रयास किये गए हैं। खास कर हमारे गावां में इसे जन भागीदारी से जन अंदुलन बनाये जा रहा है। पोशन सप्ता हो, पोशन मा हो, इनके माद्यम से जादा से जादा जागरूपता पैदा की जा रही है। स्कूलों को जोड़ा गया है, बच्चों के लिए प्रतियोगीत आएं हो, उनमें एवर्नेस बढ़े, इसके लिए भी लगाता प्रयास जारी है। जैसे क्लास में एक क्लास मोनिटर होता है, उसी तरह नुट्रिशन मोनिटर भी हो, रिपोर्ड कार्ड के तरह नुट्रिशन कार्ड भी बने, इस तरह की भी शुरुवात की जा रही है। पोर्शन महा, नुट्रिशन मन्त के दोरान माय गौव पॉर्टर पर एक फूर एन नुट्रिशन क्वीच भी आवजित की जाएगी। और साथ ही एक मिम कॉम्पिटिशन भी होगा। आप खुद पार्टिसिपेट करें और दूसरों को भी मोटिवेट करें। साथियों, अगर आपको गुजरात में सरदार वल्लभाई पटेल के स्टेची ओफ यूनिटी जाने का आउसर मिला होगा और कोवीड के बाद जब वो खुलेगा और आपको जाने का आउसर मिलेगा, तो वहाँ एक यूनीक प्रकार का नुट्रिशन पार्क बनाया गया खेल खेल में ही नुट्रिशन की शिक्षा आनन प्रमोत के साथ वहाँ जुरूर देख सकते हैं। साथियों, भारत एक विशाव देश हैं, खान पान में धेर सारी विवित्ता हैं। हमारे देश में छे अलग-अलग रूतियां होती हैं, अलग-अलग ख्षेत्रों में वहा पाकिस्थानिय भोजन और वहाँ पैदा होने वाले अन्न, फल, सबजियों के अनुसार एक पोशक, nutrient-rich diet प्लान बने, अब जैसे मिलिट्स, मोटे अनाज, रागी हैं, जवार हैं, यह बहुत अप्योगी पोशक आहार हैं। एक भारतिये कृशिकोष तयार किया जा रहा है इसमें हर एक जिले में क्या-क्या फसल होती हैं, उनकी nutrition value कितनी हैं, इसकी पूरी जानकारी होगी, यह आप सब के लिए बहुत बड़े काम का कोश हो सकता है। आईए, पोशन महा में, पोश्टिक खाने और स्फस्त रहने के लिए हम सभी को प्रेरित करें।